Hello everybody, welcome to our YouTube channel BackBenchers पाठशाला, जिस पर हम आपको करवा रहे हैं टेंथ के साइंस सब्जेक्ट की तैयारी, ताकि आप अपने बोर्ड एग्जाम में अच्छे से स्कोर कर सको और आप समझ के साइंस के सभी क्वेश्चन का आंसर कर पाओ। सो, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो जानकारी कंटेंट अच्छा लगे तो उसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। सो, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक HUMAN EYE। आपने बहुत सारे गाने सुने होंगे, ये काली काली आंखें, ये बिल्ली बिल्ली आंखें, पता नहीं कैसी आंखें, ऐसी आंखें, सागर जैसी आंखें, नीली नीली आंखें। आज हम आपके वो सारे कंफ्यूजन दूर करने वाले हैं कि आंखें नीली हैं तो क्यों हैं, काली हैं तो क्यों हैं, ब्राउन हैं तो क्यों हैं, सागर जैसी। क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि गीत लिखने वाले ने, गाना लिखने वाले ने आपको बेवकूफ़ बना दिया है। वही चीज़ें हम आज देखने वाले हैं। सो, सबसे पहले हम बात करेंगे आंख के बारे में। हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे बहुत सारे सेंस ऑर्गन हैं। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सेंस ऑर्गन्स की हम बात करते हैं, जैसे स्किन है हमारी, ये भी एक सेंस ऑर्गन है। ये क्या सेंस करती है? जब गर्मी लगती है, हीट हो, ठंड हो, हमारी चमड़ी क्या है, स्किन क्या है, उसको सेंस करती है। जो हमारी नोज है, जो हमारी नाक है, वो स्मेल को सेंस करती है। इसी तरीके से एक most important sense organ of the body, human eye. आंखों के बिना हम भगवान के बनाए हुए इस खूबसूरत संसार को, इस कलरफुल वर्ल्ड को कभी भी नहीं देख सकते थे। हमारी आंखों के आगे अंधेरा छा जाता। बहुत सारी चीज़ों को हम सूंघ के, स्मेल करके, आइडिया लगा के बता सकते हैं, बट पूरा एग्जैक्ट आइडिया लगाना हो तो हमें वो चीज़ दिखाई देनी चाहिए। तो अगर मैं ये बात कहूँ कि अगर हमारी आंखों की रोशनी गायब हो जाती है तो एक प्रकार से जो सत्यता है, सच्चाई है, वो भी कहीं ना कहीं गायब हो जाती है। इस बात में कोई दो राय नहीं है। सो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम पढ़ते हैं parts of human eye. Human eye के जो पार्ट्स हैं और जो हमारे एग्जाम में हमसे पूछे जाने हैं, उनके बारे में हम जिक्र करते हैं। सबसे पहला पार्ट होता है CORNEA। CORNEA की अगर मैं बात करूं तो ये वाला पार्ट जो आप देख रहे हो, ये बाहर ये वाला पार्ट जो सबसे पहला पार्ट है, पहला पार्ट CORNEA। CORNEA क्या होता है? अगर मैं इसकी स्ट्रक्चर की बात करूं कि ये कैसा बना होता है, ये एक थिन मेम्ब्रेन की तरह होता है, थिन मेम्ब्रेन की तरह। आप लोगों ने प्याज में देखा होगा, जब आप प्याज के छिलके उतारते हो तो उन छिलकों के अंदर से एक पॉलिथीन के जैसी ट्रांसपेरेंट एक पतली सी परत भी उतरती है। आप कभी उतार के देखना, एक झिल्ली उतरेगी बहुत पतली सी जो ट्रांसपेरेंट होती है। हमारी आंख के ऊपर भी बिल्कुल ऐसी ही एक पतली सी झिल्ली लगी हुई होती है जिसको हम CORNEA कहते हैं। अब CORNEA का काम क्या होता है, हमारी आंख में जो लाइट आएगी वो सबसे पहले कहां पे एंटर होगी, CORNEA में। तो ये आंख का फर्स्ट पार्ट है जहां पे लाइट सबसे पहले एंटर करती है। उसके बाद यहां पे क्या होगा, लाइट एंटर होने के बाद हमें पता है, हम पढ़ चुके हैं कि अगर मीडियम ट्रांसपेरेंट है तो उसमें क्या होगा, रिफ्रैक्शन। तो यहां भी क्या होगा, रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन कितना, हमारी आंख का मैक्सिमम रिफ्रैक्शन यहीं पे हो जाता है 70 से 80% रिफ्रैक्शन। आप देख रहे हो कितना इंपॉर्टेंट है ये, 70 से 80% रिफ्रैक्शन कर देता है। रिफ्रैक्शन बताने की जरूरत नहीं है कि लाइट की डायरेक्शन में चेंज कर देगा। और ये जो होता है हमारा CORNEA, ये देखो कैसे है, आप देख रहे हो ना, ऐसे बाहर निकला हुआ है। तो अगर कोई पूछे ये कैसा होता है, बल्ज, बल्ज आउटसाइड। अगर कोई पूछे कि कहां पे स्थित है तो आप आंख बंद करके लिख देना कि in front surface of eyeball, eyeball के बिल्कुल फ्रंट सरफेस में। क्या क्या बातें आपको याद रखनी है, ये एक थिन मेम्ब्रेन है, लाइट सबसे पहले यहीं पे एंटर होती है, रिफ्रैक्शन मैक्सिमम यहीं पे होता है लगभग 70 से 80%। ये बाहर की तरफ निकली हुई होती है और ये कहाँ पे होती है, आई बॉल के बिल्कुल फ्रंट सरफेस पे। इसके साथ साथ ये एक छोटा सा काम और करती है, ये हमारी आंखों को प्रोटेक्ट करती है। किससे, डस्ट पार्टिकल हो गई या कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स जो बाहर से आते हैं उनसे हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाती है। ये सब था रेटिना के, सॉरी CORNEA के बारे में, जो हमारी आंख का फर्स्ट पार्ट था। इससे ज्यादा आपके एग्जाम में CORNEA में से कुछ नहीं पूछा जाना है। कैसी है इसकी स्ट्रक्चर, थिन मेम्ब्रेन की तरह है, लाइट सबसे पहले एंटर होती है, मैक्सिमम रिफ्रैक्शन कहां पे होता है, ये सब बातें। इसके बाद हम पढ़ेंगे नेक्स्ट जो दूसरा पार्ट है हमारा, बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट। देखिए AQUEOUS ह्यूमर। ये क्या होता है AQUEOUS HUMOR? देखिए आप लोगों ने वाटर प्यूरिफायरों में नाम सुना होगा एक्वा का। एक्वा का वाटर प्यूरिफायर होता है। एक्वा का मतलब होता है पानी। तो हमारी आँख में CORNEA के पीछे यहां पे, CORNEA के पीछे यहां पे दूसरे नंबर की जब हम बात कर रहे हैं, यहां पे बिल्कुल वाटर के जैसी कंसिस्टेंसी वाला, बिल्कुल वाटर की तरह, वाटर के जैसी कंसिस्टेंसी वाला पानी की तरह होता है, एक लिक्विड भरा हुआ होता है जिसको हम कहते हैं AQUEOUS HUMOR। इसको वाटर लाइक कंसिस्टेंसी क्यों कहा? क्योंकि इसमें लगभग 90% तो बिल्कुल पानी ही होता है, बाकी का जो 10% बच गया वो बच जाते हैं जो हमारे बाकी के बचे हुए मिनरल्स हैं, जैसे विटामिन, प्रोटीन, जो कुछ भी होता है, इसीलिए इसको AQUEOUS HUMOR नाम दिया गया। अब इसका काम क्या होता है? इसका काम, इसका काम होता है प्रेशर को बैलेंस करना। प्रेशर को बैलेंस करने का काम होता है। जब यहां पे ये पानी होता है, जब यहां पे ये पानी होता है तो ये प्रेशर को कैसे बैलेंस करता है कि हमारी आंख के बाहर कुछ प्रेशर होता है और यहां पे फ्रंट पे कुछ प्रेशर कुछ होता है, तो ये प्रेशर को मेंटेन कर देता है ताकि बाहर के फॉरेन पार्टिकल्स आंख में अंदर ना आ सकें। क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा था कि अगर बाहर प्रेशर कम होगा और अंदर प्रेशर, सॉरी, बाहर प्रेशर ज़्यादा होगा और अंदर प्रेशर कम होगा तो फॉरेन पार्टिकल्स ज़्यादा प्रेशर से कम प्रेशर की तरफ भागे आएंगे और वो हमारी आंखों में घुस जाएंगे, जिससे हमारी आंखों में दिक्कत पैदा हो जाएगी। तो उस दिक्कत को पैदा नहीं होने देता हमारा AQUEOUS HUMOR। अब आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जब पढ़ा क्या, आप लोगों ने सुना होगा एक गाना कि सागर जैसी आंखों वाली, ये तो बता तेरा नाम है क्या। वो सागर किसको बोल रहा है? वो AQUEOUS HUMOR को, यानी कि उसकी आंख में उसको मुझे लगता है कि पानी टाइप कुछ ज़्यादा दिखाई दे रहा होगा। जो राइटर था उसने किसी की आंखों को देख लिया जिसमें उसको पानी पानी सा नज़र आया और इस पानी को ही उसने नाम दे दिया सागर और गाना लिख दिया सागर जैसी आंखों वाली, ये तो बता तेरा नाम है क्या। उस सागर का नाम है AQUEOUS HUMOR। तो AQUEOUS HUMOR के बाद हम पढ़ते हैं नेक्स्ट, जो तीसरे नंबर पे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हम पढ़ते हैं, सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं ये तीसरा पार्ट, तीसरा पार्ट पढ़ लेते हैं। ये होता है हमारा PUPIL। मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट्स में से एक पार्ट है हमारी आंखों के अंदर लाइट की कितनी मात्रा जाएगी, ये कौन तय करता है? ये तय करता है श्रीमान PUPIL। यानी कि ये क्या करता है? ये करता है regulate the amount of light.
entering in eyes. आँख के अंदर कितनी लाइट जाएगी, कितना अमाउंट लाइट का जाएगा, वो कौन तय करता है? हमारा ये ये देखो ब्लैक कलर का जो आप देख रहे हैं, ये जो ब्लैक कलर का आप देख रहे हैं PUPIL, यही कंट्रोल करता है। ये बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे हमारे घरों में खिड़की होती है। जितनी रोशनी हमें चाहिए होती है हम खिड़की को उतना ही खोलते हैं, और जितनी रोशनी ज़्यादा चाहिए हम खिड़की को उतना ज़्यादा खोल देते हैं। PUPIL का काम वही है कि लाइट के अमाउंट को कंट्रोल करना, रेगुलेट करना। अब यहाँ पे आप लोग एक बात ध्यान से देखिएगा कि ये कहाँ पे होता है। आप हमारी आंख हैं, जो ये आंखें हैं, इसमें एक ब्लैक कलर का या किसी किसी की आंखों में ब्लू कलर का या ग्रीन कलर का कुछ भी एक बिल्कुल देखते होंगे, व्हाइट में एक ब्लैक या ब्लू, उसमें एक छोटा सा छेद दिखाई देगा आपको, ब्लैक कलर का स्पॉट दिखाई देगा। एक उस ब्लैक कलर के स्पॉट को हम कहते हैं PUPIL. कहां पे होता है ये? IRIS, IRIS, IRIS के पास। तो PUPIL का काम क्या होता है? अमाउंट ऑफ लाइट को कंट्रोल करना। आप लोगों ने देखा होगा कि जब कभी किसी की डेथ हो जाती है या आप कभी किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर क्या करता है, डॉक्टर आपकी आंखों में टॉर्च मार के, ऐसे टॉर्च मार के देखता है, और या तो वो क्या देखता है, वो ऐसे देखता है कि PUPIL का साइज कम या ज्यादा हो रहा है या नहीं। वो कैसे? क्योंकि जब लाइट डिम लाइट होती है, जब डिम लाइट होती है तो जो हमारा PUPIL का साइज है वो क्या हो जाता है, बड़ा हो जाता है। और जब लाइट ब्राइट होती है, तेज लाइट होती है, तो PUPIL क्या हो जाता है, कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, सिकुड़ जाता है। जब आपकी आंखों में तेज रोशनी पड़ी, बिल्कुल तेज रोशनी, आप ऐसे आंखों को बंद करने की कोशिश करते हो, आप आंखें बंद नहीं कर रहे, एक्चुअली में आप ये PUPIL का साइज कम कर रहे हैं ताकि आंख में लाइट कम मात्रा में एंट्री कर सके। क्यों? अगर आपकी आंखों में ज़्यादा लाइट चली जाएगी तो आपकी आंखें हो जाएंगी ख़राब, और हमारी आंख का जो ये PUPIL है ये कभी नहीं चाहता कि हमारी आंखें ख़राब हों। जो आदमी मर जाता है उसका जो PUPIL का साइज़ है वो छोटा बड़ा होना बंद कर देता है, छोटा बड़ा होना बंद कर देता है। इसीलिए डॉक्टर उसकी आंख में लाइट मार के देखता है कि PUPIL का साइज़ कम ज़्यादा हो रहा है या नहीं। अगर वो बिल्कुल स्टेबल हुआ तो डॉक्टर डिक्लेयर कर देते हैं कि जो इंसान है वो इस दुनिया को छोड़ के जा चुका है। आप लोगों ने एक वर्ड पढ़ा होगा, जब हम पढ़ते थे LENS के बारे में, मिरर के बारे में एक चीज़ पढ़ते थे, अपर्चर। तो मैं ये बात भी बोल सकता हूँ कि जो हमारा PUPIL है वो एक वेरिएबल अपर्चर की तरह काम करता है, एक वेरिएबल डायामीटर की तरह काम करता है, यानी कि इसका डायामीटर कभी कम हो जाता है, कभी ज़्यादा हो जाता है। तो क्या ये डायामीटर खुद से ही कम ज़्यादा हो जाता है? क्या ये डायामीटर खुद से ही कम ज़्यादा हो जाता है? नहीं, बिल्कुल नहीं। इसका जो मदद है वो कौन करेगा? इसकी मदद करेगा हमारा जो नेक्स्ट पार्ट है, फोर्थ पार्ट, जिसको हम नाम देते हैं IRIS. अब ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही काम की चीज है जो हम बातें कर रहे हैं। ये काली काली आंखें, वो काली काली आंखें नहीं, लगता है उस राइटर ने साइंस नहीं पढ़ी। काला काला होगा IRIS, हरा हरा होगा IRIS, नीला नीला होगा IRIS. यानी कि मैं अगर एक बात कहूं कि हमारी आंखों का रंग, जो आप देखते हैं किसी की आंखों का रंग हरा, ब्राउन, तो वो किसके कारण होता है? IRIS के कारण, जो आपको इस वाले फिगर में ग्रीन कलर का दिख रहा है। ये ग्रीन कलर का, ये है IRIS. मैंने ये हरे रंग की आंख बनाई है, हरे रंग वाले व्यक्ति की आंख बनाई है। तो ये हरा हरा क्या होता है? IRIS. क्या होता है कि हर एक इंसान के IRIS में डिफरेंट डिफरेंट कलर के पिगमेंट होते हैं। पिगमेंट मतलब छोटे छोटे पार्टिकल्स। तो जिस इंसान के IRIS में जिस कलर के पिगमेंट होंगे उसी कलर की उस इंसान की आंख भी होगी। अब इस IRIS का इसके साथ साथ और क्या काम है? इसका काम क्या है? जो हमने PUPIL पढ़ा था और ये अपने साइज को छोटा बड़ा कर रहा था लाइट के अमाउंट के हिसाब से, तो उसको छोटा बड़ा करने का काम कौन करता है? IRIS. यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि ये कंट्रोल करता है। क्या कंट्रोल करता है? साइज को। किसके साइज को? PUPIL के साइज को कंट्रोल करता है, छोटा बड़ा करता है। आप इसको बिल्कुल ऐसे समझ लीजिए कि जैसे हमारे घर में खिड़की होती है और ये खिड़की पे लगा हुआ पर्दा है। IRIS क्या है? ये हमारे घर की खिड़की है PUPIL, और ये इस पे लगा हुआ पर्दा। जितनी लाइट चाहिए पर्दा उतना ही हटाया जाएगा और जितनी लाइट कम चाहिए पर्दे को उतना ही बंद कर दिया जाएगा, यानी कि ओपन क्लोज, बिल्कुल गेट वाला काम करता है IRIS PUPIL के लिए। लाइट कम ज्यादा कम ज्यादा कम ज्यादा ये करता रहता है। तो जो हमारी आंखों का रंग है, ध्यान रखिएगा वो किसके कारण है? IRIS के कारण। अगर कोई इसकी स्ट्रक्चर पूछ ले तो ज्यादा तो पूछते नहीं है। डार्क मस्कुलर, मसल है ये तो इसलिए मस्कुलर लिख दिया। डायाफ्राम, डायाफ्राम डायाफ्राम। ये इसकी स्ट्रक्चर होती है, बिल्कुल ये एक मसल है, यहाँ पे ये देखिए ये मसल है। तो इसके बाद जो नेक्स्ट होता है, अब हम पढ़ चुके हैं कि नीली आंखें क्यों, काली आंखें क्यों। अब ये आंखों को पढ़ने के बाद जो नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट पार्ट्स ऑफ आई है वो है हमारा lens, crystalline lens. Crystalline lens ये क्या होता है, क्रिस्टलाइन लेंस क्या होता है? अब ये देखिए, ये है हमारा सिक्स्थ पार्ट क्रिस्टलाइन लेंस। ये कहां पे है, आप लोग ध्यान से देखिए ये कहां पे है। देखिए ये व्हाइट कलर का जो है आपको पार्ट दिख रहा है, ये लेंस। अगर आई के लेंस की बात करूं तो आई में कौन सा लेंस होता है, आपको दिख ही रहा है कन्वेक्स। और अगर लेंस कन्वेक्स है तो लेंस कन्वेक्स है तो वो कैसी इमेज बनाएगा, रियल बनाएगा और इन्वर्टेड बनाएगा। बिल्कुल, अब ये रियल और इन्वर्टेड बनाएगा, ये क्या काम करता है? लेंस का काम भी वही है जो यहां पे CORNEA का था, क्योंकि लेंस हमने जब पिछले चैप्टर में पढ़ा था तो हम पढ़ रहे थे रिफ्रैक्शन के बारे में, तो ये क्या करेगा, रिफ्रैक्शन करेगा। तो आप लोग कहेंगे कि सर आपने तो कहा था most of the refraction cornea में हो जाता है। हाँ बिल्कुल हो जाता है, 70 टू 80% रिफ्रैक्शन जो है वो CORNEA में हो जाता है, फ्रंट सरफेस पे ही हो जाता है। बट जो बचा हुआ, बचा हुआ रिफ्रैक्शन कौन है, वो लेंस करता है। यानी कि मैं एक बात लिख सकता हूं कि ये फाइनर एडजस्टमेंट, फाइनर एडजस्टमेंट करता है कि जितना रिफ्रैक्शन आगे चाहिए होता है उसको बिल्कुल एग्जैक्टली उतना ही कर देता है, और वो हमें दिखा देता है उस ऑब्जेक्ट को बिल्कुल क्लियरली, जो चाहे कितनी भी डिस्टेंस पे रखा हो। यानी कि दूसरे शब्दों में मैं ये कह सकता हूं कि जो हमारा लेंस है वो क्या एडजस्ट करता है, वो एडजस्ट करता है श्रीमान फोकल लेंथ। फोकल लेंथ कैसे वो करता है, अपनी कर्वेचर को एडजस्ट। कर्वेचर आप लोग समझते हो कि ऐसे ये कर्व होती है कि जब लाइट, जब लाइट डिम होती है, जब लाइट तेज होती है, जब फोकल लेंथ कम होती है, जब फोकल लेंथ ज्यादा होती है, उसके हिसाब से वो अपनी कर्व को और फोकल लेंथ को चेंज करता है। तो चेंज करने के लिए आप लोग बताइए कि अगर ये रिजिड होता, बिल्कुल कांच का होता, तो ये अपनी कर्वेचर को कभी भी चेंज नहीं कर पाता, कभी भी अपनी कर्वेचर को चेंज नहीं कर पाता, कभी भी मोटा पतला नहीं हो पाता लाइट के हिसाब से। इसीलिए जो हमारा ये लेंस है, जो ये लेंस है, ये बिल्कुल एक फ्लेक्सिबल मटेरियल का बना हुआ है। और वो फ्लेक्सिबल मटेरियल क्या होता रहता है, फ्लेक्सिबल मटेरियल वेरी करता रहता है, कर्वेचर में चेंज होता रहता है और जो LENS है वो मोटा पतला होता रहता है। इसके बारे में डिटेल में हम पावर ऑफ अकोमोडेशन वाले टॉपिक में जिक्र करेंगे। सो LENS क्या होता है, फ्लेक्सिबल होता है, फ्लेक्सिबल मटेरियल का बना होता है, कन्वेक्स LENS लगा होता है, real inverted image fine adjustment कर देता है ये। अब ये जो कर्वेचर है, जो ये कर्वेचर है, ये कर्वेचर है, ये कैसे चेंज हो रही है, ये कर्वेचर कैसे चेंज हो रही है, खुद से ही चेंज हो रही है क्या? नहीं, इसका साथ देगा एक नेक्स्ट पार्ट ऑफ आई, जो सिक्स्थ पार्ट है हमारा, जिनको हम कहते हैं सिलियरी मसल। ये सिक्स्थ पार्ट हमारा सिलियरी मसल, सिलियरी मसल ये क्या करती हैं, बिल्कुल वही काम करती हैं जो काम IRIS PUPIL के लिए करता था। PUPIL का साइज कौन कंट्रोल करता था? IRIS. तो जो LENS है इसका साइज कौन कंट्रोल करेगा? इसका साइज कंट्रोल करेगी सिलेरी मसल। आँखों के अंदर ये देखो, ये जो ये रेड कलर वाली आपको यहाँ पे ये दिख रही है, ये दिख रही है, ये सिलेरी मसल है जो LENS के कर्वेचर को कम ज्यादा करती हैं, LENS के कर्वेचर को कम ज्यादा करती हैं। यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि ये साइज को कंट्रोल करती हैं। किसके साइज को कंट्रोल करती हैं? LENS के साइज को, ठीक है। या मैं दूसरे शब्दों में बोल सकता हूं कि ये कर्वेचर को, कर्वेचर को एडजस्ट करती हैं। किसके कर्वेचर को? LENS के कर्वेचर को। तो ये सिलियरी मसल थी। अब जो नेक्स्ट हमारा पार्ट है वो है हमारा, ये देखिए सिलियरी मसल। आप लोग ध्यान रखिएगा कि जब आप कम या ज़्यादा लाइट में या ऑब्जेक्ट को बहुत ज़्यादा नज़दीक लग, ला, ला के ऐसे पढ़ते हो तो आपकी सिलेरी मसल ज़्यादा काम करती हैं। कुछ टाइम के बाद क्या होता है, ये मसल कमज़ोर हो जाती हैं और आपकी आंखें भी कमज़ोर हो जाती हैं। इसीलिए कहते हैं कि थोड़ा डिस्टेंस से पढ़ना चाहिए और थोड़ा ध्यान से पढ़ना चाहिए। पावर ऑफ अकोमोडेशन में बहुत डिटेल से बात होंगी इनके बारे में। नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रेटिना। रट लो कि इमेज तो रेटिना पे ही बनने वाली है। ये रेटिना, रेटिना क्या है? रेटिना हमारे आंख की स्क्रीन है श्रीमान।
लाइट की इमेज यहाँ से यहाँ से, अब देखो इसका नेचर कैसा है LENS का, कन्वर्जिंग नेचर कैसा, कन्वेक्स LENS का नेचर कैसा, कन्वर्जिंग, यानी कि वो लाइट को क्या करेगा, इकट्ठा। जब ये लाइट को इकट्ठा करेगा तो इकट्ठा करके कहीं ना कहीं पे मिला देगा जहाँ पे जाके इमेज बनेगी, और वो जगह क्या होगी, वो जगह होगी स्क्रीन, और वो स्क्रीन आँख की, वो स्क्रीन क्या है, रेटिना। रेटिना होती है आँख की स्क्रीन जहाँ पे बनती है इमेज। आँख में इमेज कहाँ पे बनती है, रेटिना पे। कैसी बनती है, रियल एंड इन्वर्टेड बनती है। अब यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बात है वो ये होती है कि इस पे इमेज जो बनती है वो इमेज कैसे बन जाती है। हमारी रेटिना में बहुत ही इंपॉर्टेंट सेल होते हैं, एक का नाम होता है रोड सेल और एक का नाम होता है कोन सेल। ये देखिए आप, ये रोड सेल और कोन सेल लगे होते हैं। रोड सेल का काम क्या होता है, ये लाइट की इंटेंसिटी को सेंस करते हैं, लाइट की इंटेंसिटी को। दूसरी भाषा में अगर मैं बात करूँ कि आपकी आँख के सामने जो ऑब्जेक्ट है उसकी शेप कैसी है, उसका साइज कैसा है, ये कौन निर्धारित करता है, रोड सेल, रेटिना के रोड सेल। और ये शेप और साइज तो निर्धारित कर देते हैं, परंतु ये रंग का निर्धारण नहीं कर पाते। उसको, उस कमी को दूर करने के लिए परमात्मा ने हमारी आँखों में रेटिना पे एक और सेल लगा दिए और उन सेल को कहते हैं कोन सेल। ये कोन सेल क्या करते हैं, ये कलर को सेंस करते हैं, यानी कि कोई चीज किस कलर की है उसको सेंस करते हैं। कौन? Cone cell. कलर को कोन सेल और इंटेंसिटी ऑफ लाइट को और ऑब्जेक्ट की शेप या साइज को रोड सेल। आप लोगों ने देखा होगा कि जब शाम हो जाती है, अंधेरा हो जाता है, तो जिस टाइम पे हमें काफी कुछ दिख रहा होता है उस टाइम पे सभी पक्षी अपने घरों की तरफ जा रहे होते हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए कि हमारी तुलना में पक्षियों के पास जो रोड सेल हैं वो क्या होते हैं, कम। वो क्या होते हैं, कम, और उनको कम लाइट में दिखाई नहीं देता, उनको ऑब्जेक्ट की शेप एंड साइज समझ में नहीं आती। अगर वो कुछ और ज़्यादा समय लेट कर देंगे तो वो अपनी मंजिल पे कभी नहीं पहुँच पाएँगे, क्योंकि उनके पास रोड सेल्स की क्या है, कमी है। तो यही चीज़ें हैं रोड सेल और कोन सेल। एक बात पूछ ली जाती है कि ये सेल कैसे होते हैं, ये लाइट सेंसिटिव सेल होते हैं। लाइट सेंसिटिव, लाइट सेंसिटिव का मतलब ये क्या है कि ये लाइट को सेंस करते हैं। दूसरा शब्द वो आपको दे सकता है फोटो Receptor cell. Photo receptor का मतलब भी यही होता है, फोटो का मतलब होता है लाइट, रिसेप्टर का मतलब रिसीव करने वाले, लाइट को रिसीव करने वाले सेल लगे होते हैं। कहाँ पे? रेटिना पे। ये आप नीले रंग की, ब्लू कलर की देख रहे हो स्क्रीन आपकी आंख में, ये है हमारी रेटिना। इस पे जाके लाइट पड़ेगी और यहाँ पे जाके इमेज ड्रॉ होगी। और जो वो इमेज है उसके सिग्नल, उसके सिग्नल, अब आप लोगों को तो क्या है, आप लोगों को तो ऑब्जेक्ट सीधा देखना है, बट रेटिना पे क्या है, रेटिना पे तो इमेज उल्टी बनी हुई है, तो आगे का काम कैसे, कैसे संभव हो? आगे का काम संभव होगा हमारा ऑप्टिक्स नर्व के जरिए। नेक्स्ट हमारा जो पार्ट है वो है ऑप्टिक्स नर्व। ये क्या करती हैं? ये छोटे छोटे तार हैं हमारे आंख के अंदर, बिल्कुल छोटी छोटी नसें, बिल्कुल छोटे छोटे तार। ये क्या करते हैं, ये रेटिना से, ये रेटिना से इलेक्ट्रिकल सिग्नल, जो लाइट आई है उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करके कहाँ पे भेज देते हैं, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करके कहाँ पे भेज देते हैं, ब्रेन में भेज देती हैं। और ब्रेन में क्या होता है, ब्रेन में हमारा ब्रेन उस इमेज को क्या करता है, इंटरप्रेट करता है, यानी कि सुधार करता है उसमें। और इंटरप्रेट करने के बाद वो क्या कर देता है, उसमें प्रोसेसिंग करता है। जैसे बिल्कुल हमारे कंप्यूटर में होती है, उस पर अपना कामकाज शुरू कर देता है, प्रोसेसिंग शुरू कर देता है हमारा दिमाग। कहाँ से? रेटिना से गए इलेक्ट्रिकल सिग्नल कहाँ पे? हमारे दिमाग में। किसके जरिए? किसके जरिए? ऑप्टिक्स नर्व के जरिए। ऑप्टिक्स नर्व के जरिए हमारे ब्रेन में चले गए। हमारे ब्रेन ने उस इमेज को इंटरप्रेट किया, जाना पहचाना क्या है, और फिर उसकी की प्रोसेसिंग, और उसके बाद हमें ऑब्जेक्ट दिखाई दे जाता है। ऑब्जेक्ट दिखाई दे जाता है, ऑब्जेक्ट दिखाई, यानी कि वो प्रोसेसिंग करने के बाद भेज देता है और वो हमें दिखाई दे जाता है। यही काम है ऑप्टिक्स नर्व का। अब जो एक इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एक चीज होती है, आप लोग ये बताइए कि हमारी आई बाल है, हमारी आई बाल है या हमारी आंख है, उसकी शेप कैसी है, आई की शेप कैसी है, आप लोग कमेंट में भी मेंशन करके बताइएगा एक बार पॉज करके। हमारी आई की शेप है जो वो सफेरिकल है। कैसी है? सफेरिकल शेप। तो हमारी ये आंख की सफेरिकल शेप कैसे मेंटेन हो रखी है, कैसे बनी है, ये कभी ऐसे सिकुड़ती क्यों नहीं है या ये बिल्कुल फैलती क्यों नहीं है? इसके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसकी हम बात करेंगे दस नंबर पे, वो क्या है? विट्रस ह्यूमर। क्या है? Vitreous humour.
विट्रस ह्यूमर। अब विट्रस ह्यूमर की अगर मैं बात करूं, एक ह्यूमर हमने पढ़ा था EQUOUS HUMOR, पानी के तरह, ये होता है बिल्कुल जेल लाइक स्ट्रक्चर होती है इसकी, जेल लाइक, जेल लाइक अगर आप साधारण भाषा में कहो तो ये बिल्कुल हनी की तरह होता है, काफी गाढ़ा गाढ़ा लिक्विड होता है हमारी आंख के अंदर भरा हुआ, जो ये आप रेड कलर का देख रहे हो। ये क्या करता है, ये ऐसा काम करता है कि ये आंख के अंदर ऐसे बाहर की तरफ प्रेशर लगाता रहता है, ऐसे प्रेशर लगाता रहता है, हर साइड से, हर साइड से ऐसे प्रेशर लगाता रहता है। और इस प्रेशर लगाने के साथ क्या मदद मिलती है, आप लोग ध्यान से सोचिए कि बाहर प्रेशर कुछ है और आंख के अंदर प्रेशर कुछ है। जब आंख के अंदर ये प्रेशर लगाता है तो ये क्या हो जाता है, मेंटेन करता है। क्या मेंटेन करता है, spherical shape of eye, spherical shape of eye को मेंटेन करता है। आंख की स्फेरिकल शेप बिल्कुल जैसा सफीर है वो यही वाला लिक्विड विट्रस ह्यूमर बना के रखता है। आप लोग एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं कि जैसे गुब्बारा होता है, आप बैलून में हवा भर देते हो, जब तक उसके अंदर हवा है तब तक गुब्बारा अपना साइज बनाए रखेगा, कायम रखेगा, बट जैसे ही उसके अंदर से हवा निकल जाती है तो वह अपना जो शेप है, साइज है, उसको खो देता है लीक होने के बाद। बिल्कुल इसी तरीके से, क्योंकि वो हवा गुब्बारे के अंदर क्या करती है, वो दबाव बना के रखती है गुब्बारे की वाल्स के अंदर, सरफेस के अंदर, और वो उसको बाहर की तरफ फुला के रखती है। बिल्कुल वही काम विट्रस ह्यूमर करता है, जो हनी की तरह की स्ट्रक्चर होती है, जेल लाइक स्ट्रक्चर होती है, स्फेरिकल शेप बनाने के रखने में ये मदद करता है। इसके साथ साथ छोटी सी चीज़ें आपको एक दो बातें और बता देते हैं हम। वो क्या होता है कि आंख का एक पार्ट होता है, हालांकि आपके एग्जाम में इसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है नहीं है, पूछा नहीं जाएगा, लेकिन फिर भी हम बता देते हैं कि एक चीज़ होती है ब्लाइंड स्पॉट। वो क्या होता है, ब्लाइंड स्पॉट एक ऐसी जगह होती है, ब्लाइंड स्पॉट एक ऐसी जगह होती है जहां पे सभी ऑप्टिक्स नर्व आके मीट कर जाती हैं, बिल्कुल ऐसे आके मीट कर जाती हैं ऑप्टिक्स नर्व, ऐसे आके। जब ये एक जगह पे यहाँ पे आके कन्वर्ज हो जाती हैं तो वहां पे कभी भी कोई भी लाइट नहीं पहुंच पाती, कोई भी किसी तरह की इमेज नहीं बन पाती। उसका साइज बहुत छोटा होता है, यानी कि आंख में भी एक जगह ऐसी होती है जो इसको हम ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं, वो बिल्कुल अंधी होती है, उसमें हमेशा अंधेरा होता है, बट उसका साइज इतना छोटा होता है कि हम उसको बहुत ज़्यादा कंसीडर नहीं करते।
तो ये होता है ब्लाइंड स्पॉट, जहाँ पे ऑप्टिक्स नर्व ऐसे आके कन्वर्ज हो जाती हैं और वहाँ पे कभी भी कोई इमेज नहीं बनती। इसके साथ आपसे एक बात पूछी जा सकती है, आई बॉल का साइज, आई बॉल का साइज, अगर साइज की बात करूं मैं तो इसका साइज लगभग 2.3 सेंटीमीटर होता है, लगभग लगभग आई बॉल है जो हमारी, इसका साइज, आई बॉल का साइज 2.3 सेंटीमीटर होता है। आई होप आपको आंख अच्छे से समझ में आई होगी। ये हमने ड्रा कर रखा है एक अलग से फिगर आपके लिए, ताकि आप IRIS के बीच में और PUPIL के बीच में अच्छे से डिफरेंस समझ सको। ये बीच में देखो, ये ब्लैक कलर का है, ये PUPIL है, ये ग्रीन कलर का है, ये IRIS है। लगभग इसके सारे ही जितने पार्ट्स हैं वो हमने कवर कर लिए हैं और उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया।